राजिस्तान में जोद्पूर और विकनेर के बीच में छोटा सा शहर है नागौर। यहां का किला अपने आर्किटेक्चर के लिए फेमस है। इसे अईच्छत्रपूर किला भी कहते हैं। चौती सदी में बना ये रेतीला किला राजपूर्द मुगर अर्किटेक्चर की मिसाल है। उस समय नागौर परमुगलों का राज था। नागौर किले का इतिहास महाभारत से भी जुड़ा हुआ है। पौराणिक मानताओं के मताबित अईच्छत्रपूर किला अर्जुन द्वारा जीता गया था। जिसे अर्जुन ने अपने गुरु दोड़नाचार को भेट में दिया था। ये किला बास्तु शाष्त को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया था। इस किले की सीमा पांच जार फीट लंबी है। आईए जानते हैं इसकी कहान में। इस किले से कई लड़ाया लड़ी गए है। यहां राजिस्थान के संतल भूमी पर बना किला है। जो अपनी उच्छी वीवारों और विशाल परिसर के लिए परसिद है। इसके लिए को अपने खुबसूरत आर्किटेक्चर के लिए आगाखान अवार्ड 2013 में मिल चुका है। यही नहीं यहां मौजूद कई इमार्पे मुगल शासक शाजा और अक्वाल नेवी बनवाई थी। इसके लिए के अंदर खुबसूरत चार बड़े महल हैं जिन में भक्त सिंग महल, अकबरी महल, दीपक महल और हांडी रानी महल शामिल है। यह महल 17 से 19 सदी के बने हुए है। इनकी दीवारों पर खुफसूरत पैंटिंग्स हैं जो राग रागनी, महलाओं की जीवन शैली, मौसम और पेर पोधों को दर्शाती है। हांडी रानी महल की बात करें, तो इस महल की दीवारों और छट पर महारानी हांडी रानी के खुफसूरत चित्र बने हैं। वहीं भक्त सिंग महल में इसकी इतियास से जुड़ी साजिश शामिल है। लेकिन ये भी एक खुफसूरत महल है। ये महल भक्त सिंग को अपने पिता की हत्या करने पर तौफे में मिला था। अकबरी महल की बात करें तो इसका खुफसूरत आर्किटेक्चर मुगलों और राजपूतों की शैली में है। वहीं दीपक महल की दीवारों पर खुफसूरत फूलों की डिजाइन है। और ये महल पर काफी हवा दार है। इसे आबो हवा महल भी कहा जाता है। मुगल गार्डन और फूबवारे इसकी खुफसूरती बढ़ाते हैं। इस किलिए में 90 फूबवारे और एक खुफसूरत मुगल गार्डन है। इस किले में कई मंदिर और मस्जित हैं जिन में ज्यादातर कृष्ण और गणिश अगवान के मन्दे हैं यहां पांच गुंबद वाली मस्जद भी है जो मुगल शासक अकवल ने बनवाई थी यहां पर सूफी सन्थ मुईन दिन चिष्टी की एक दरगा भी है इसी के साथ ही किले के भीतर राजपूताना शैली में बनी हुई सैनिकों की सुन्दर छट्रियां भी है इस किले में जाने के लिए तीन द्वार हैं सिरेपॉल, बीचका पॉल और कचेरी पॉल मुख प्रवेश द्वार लुहे और लकडी के लुखीले किलों से मिलकर बना है जो दुश्मनों और हातियों के हमलों से बचने के लिए बनाया गया था यह राजस्थान का ऐसा किला है जो समतर जमीन पर बना है